पैंट हूस है ये सबसे बड़ा 4000 स्क्वेर फिट का इसके साथ ही सबसे पहला ये सर्वंट रूम दिखा रहो मैं आपको ये इसका वाश्रम अचा है सर्वंट के लिए आईए अब आपको फ्लेट दिखाता हूँ डुपलेक्स मेंट हूस है फाइब बीच के 4000 स्क्वेर फिट इस स्पेस को भी यूटिलाइज कर सकते हैं खुला बड़ा स्पेशियस ड्राइंग डाइनिंग रूम है फर्स बैट रूप ड्रॉर्स लगे हूए फैन लाइट्स की फिटिंग मिलती है कॉमन वाश रूप एक मिरर भी मिलता है इसके साथ वाश मिशीन के दो माश्य बैट रूम मिलेंगे आपको इसमें एक माश्य बैट रूम यह स्पेस दिया गया इसमें आप चाहे तो अपना कबट्स भी मना सकते हैं यहां पर वाश्य बैट है यह माश्य बैट रूम के साथ इसमें इसमें दिखाया था इसमें भी एक मिरर दिया गया स्पेशियस माश्य बैट रूम है बुटन टाइलिंग के साथ और बड़ा इसमें एक डोर मिलता है आपको फ्लैट की खुबसूरती है गॉल्फ एसिंग यूनिट है यह और इसके अंदर चारो बैट रूम ड्राइंग एरिया आपका यह बलकनी से मिलता है बहुत खुली बड़ी स्पेशियस बलकने मिलती है किचन बड़ा स्पेशियस मॉडूलर किचन मिलता है और यह है यूटिलिटी एरिया आप अपनी वर्शिंग मशीन यहां लगा सकते है इसे स्टेर्स दिया है उपपर जाने के लिए मैं भी दिखाऊंगा जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखा है एक फसट बैड़रूम ऐसे ही एठार बैड़रूम है कवर्ट इसमें मिलते हैं लगके फैन लाइट्स की फिटिंग है वेटिफैल नीचे टाइल लगाई हुई है और यह तीसरा बात्रूम कि दो मन वश्रूम मिलते आपको दो अटाच वाश्रूम मिलते आपको सेम जैसे वहां आपने मश्री वेड्रूम देखा वैसी एक मश्री वेड्रूम इदर है खुलना स्पेशियस वाश्रूम जैग्वार की फेटी हुई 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 आईए मैं इदर से आपको बालकनी भी दिखाता हूँ जैसे मैंने बता है गॉल फेशिंग यूनिट है प्रॉपर दूप रहती है इस यूनिट पर सुन्दर नजारा मिलता आपको आप बालकनी देखो कितनी बड़ी बालकनी है स्पेशियस बालकनी यूज छे फिट चोड़ी है और लंबाई तो क्या ही बताऊं वो सामने मसूरी है फिलैट के साथ आपको मिलती है दो गाड़ियों की पार्किंग चार हजार स्क्वेर फिट इसका सुपर एरिया है फाइब एचके है ये और तेरा सो त्रिपण स्क्वेर फिट की इस पर रूफ मिलती है आएए मैं आपको उपर ले चलता हूँ इसके साथ एक अपर रामाने का इसके साथ अंशािः ईया गया है और फिफ्ट पेट्रूम के साथ पांच वर्ष्रूम करके मिलता है खुला स्पेशियस वर्ष्रूम है इतनी बड़ी इतनी खुली छत आप अपना प्लांटेशन यहां कर सकते हैं अच्छे से आप यहां अपना परस्टनल उपर बाहर बना सकते हैं सर्वेंट रूम एक और अगर चाहिए तो आप यह स्पेस उसको यूज कर सकते हैं आप इसके अंदर फैबरिकेशन का काम जरूर कर सकते हैं स्पाइरल एक स्टेर डालके आप उपर टफन गलास भी लगा सकते हैं तो आपको 360 डिगरी हिल मिलता है इस से आप यू देखिए जबरदस्त व्यू है तो आप यूज कर सकते हैं तो आपको